डॉक्टर अर्पी चोपडा जैन ने अपने 20 वर्षों के चिकिस्सकी अनभव एवं रिसर्च के माध्यम से मौडन होमेपेथी चिकिस्सा पधती का विश्कार किया है। जिससे अभी तक वह चर्म रोगों के कई ला इलाज एवं संक्रमित लोगों का सफल उपचार कर चुके हैं। तथा वे लोग बिना किसी दवाईयों के निर्भरता के अपना स्वस्त एवं खुशाल जीवन जी रहे हैं। आईए मिलते हैं कुछ ऐसे ही खुशाल लोगों से जिन्होंने डॉक्टर अर्पिट चोपड़ा जैन की मौडरन हुमे पैधिची किस्सा पधती को अपनाया और अपने ला इलाज चर्म रोगों से पूरी तरह चुटकारा पाया। आम तोर पर चर्म रोग, त्वचा विकार या संक्रमन की स्तिती में स्कीन डिसीसिस के कुछ प्रकार इस तरह हैं। जैसे रूखी या ओईली तोचा होना, चिकन पॉक्स यानी छोटी माता, एक्जिमा, रोजेशिया, जिसमें चेहरा लाल हो जाता है, डर्मिटाइटिस, अथवा सोरैसिस, सफेद दाग, लिकोडर्मा या विटी लिगो, त्वचा का गैंसर, तिल, मुहासे, मस्से, दाद, खाज, खुजली, फोड़े, चकत्ते, बेसल सेल कार्सिनोमा, डेरियर्स डिसीज, नाखुनों में होने वाले फंगल इंफेक्शन, केलाइट, मेलानूमा, मेलास्मा, ऐसी कई अन्य तवचा संबंदी बिमारियां हैं, जिने मुख्य तह स्किन डिसीज में पाये जाता है, चेश्ट में और बैक में रैशेश हो गया थे, और मैं बहुत परिशान हो रहा था, फिर में डॉक्तर साम के पास आया, उन्होंने मुझे एक महिने के दवाई के डोस दिया, जिसके से 15-20 दिन के अंदर मेरा रैसे से वो खताम हो गया है, और मुझे बहुत आराम किला है, तो मेरी अलर्जी जो है, मतलब जिसके का मुझे दाने निकल गया थे, अलर्जी की दाना, वो दाने साभी बैड ही नहीं है, तो मुझे जो है, महुत अलाम कर रहा है दवाई खाने से, तो दोस्तों इसी उम्मित के साथ, कि मॉडर्न होमिती का उप्योग आप ज्यादा से कर सकें, और कहीं नहीं आपके लिए कुछ अच्छा कर सकें, इसी उम्मित के साथ, अगर आपको लगता है कि सभी 3000 पेसेंट के किसी भी एक पेसेंट के डेटा से, चाहे वो stage 1 से stage 5 के किडिनी फिलिर के पेसेंट हो, चाहे वो किसी surgical बीमारियों से गरसीत, ऐसी बीमारी जि आइटीपी जैसे ही हमेटरोजिकल बीमारियां या फिर हो सकता है कि अस्पताल में गंबी रुप से भरती मरी चाहे वो कोमा तक की स्थिती में जो पहुंच चुके हैं जिनें कह सकते हैं कि दूसरा जीमन मिलना लगबग असंभव माना जाता है ऐसे कई सारी पेशन्स को जम पॉस्थ दधार पर उनके दौरा बनाया गए जो डॉक्रोच के अदार पर आप उन सभी प्रेशननक्रों के बारे में व्याक्या ले सकते हैं इसी उम्मित के साथ दोस्तों कि आप सभी स्वस्त रहें मस्त रहें हमेशा मुस्कुराते रहें मैं यूज वप Đत्र